A Carnot engine utilize an ideal gas. The source temperature is 227 degree and the sink temperature is 127 degree. Find the efficiency of the engine. Also find the heat input from the source and heat rejected to the sink when 10,000 joule of work is done. तो देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका डेटा बनाते हैं और हम सबसे पहले क्या करते हैं, इसका टेम्परेचर ले लेते हैं। जो हमारे पास सोर्स का टेम्परेचर होता है उसे हम टी वन कहते हैं और ये हमारे पास है 227 डिग्री। इसको केल्विन में कन्वर्ट करें, 227 प्लस 273, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा 500। ठीक है, फिर सिंक का टेम्परेचर ले लें, वो आपके पास है 127 डिग्री, इसको कन्वर्ट करें 127 प्लस 273, तो ये आपके पास टी टू आ जाएगा 400 केल्विन। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, आपको वर्क डन भी इन्होंने दे दिया है जो कि बराबर है 10,000 के। हमें तीन चीज़ें मालूम करनी है। सबसे पहले एफिशिएंसी Q1 जो कि हीट सिस्टम को दी गई, और Q2 जो कि सिस्टम ने हीट क्या करी, रिजेक्ट करी। ठीक है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे सॉल्यूशन लेते हैं और एफिशिएंसी का फॉर्मूला यूज़ करते हैं। एफिशिएंसी बराबर होती है one minus T two upon T one के। ठीक है, वन माइनस टी टू की वैल्यू कितनी है हमारे पास 400, और टी वन की वैल्यू हमारे पास है 500। इसको कैलकुलेटर में पुट करके आंसर निकालते हैं, तो ये आंसर आपके पास आएगा 0.2। इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 20%। तो एफिशिएंसी आपके पास आ गई 20%। ठीक है, अच्छा एफिशिएंसी का ना एक और फॉर्मूला होता है, वर्क डन और डिवाइडेड बाई क्यू वन। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि देखो सिस्टम ने जितना काम किया उसे आउटपुट कहते हैं, और क्यू वन का मतलब ये है कि सिस्टम को जितनी हीट दी गई। तो एक्चुअली एफिशिएंसी निकालने का फॉर्मूला यही होता है, आउटपुट अपॉन इनपुट। अब हमें पता है कि एफिशिएंसी जो है वो 20% है, तो इसको मैं 0.2 लिख सकता हूँ एफिशिएंसी को, और वर्क डन जो है वो 10,000 के बराबर है, तो ये आ जाएगा 10,000 डिवाइडेड बाई क्यू वन। अब क्यू वन किसके बराबर हो जाएगा? क्यू वन बराबर हो जाएगा 10,000 डिवाइडेड बाई 0.2, तो क्यू वन की वैल्यू आ जाएगी 50,000। ठीक है, अच्छा जी, वर्क डन का एक फॉर्मूला होता है Q one minus Q two. ठीक है, तो क्यू टू किसके बराबर आ जाएगा? क्यू वन माइनस डब्ल्यू के। तो Q two is equal to Q one की वैल्यू 50,000 divided by ten thousand जो कि वर्क डन है। तो आपके पास Q2 की वैल्यू कितनी आएगी, 40,000। तो ये आपके पास इसका आंसर आ गया।